tableau तो हम सीख रहे हैं और साथ में plots भी बना रहे हैं, data visualization भी कर रहे हैं। अब हमने plots को सेव कैसे करना है? अस्सलाम वालेकुम, इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ कि tableau को किस तरीके से आपने सीखना है। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो आप सीख रहे हो ना, पक्की बात है। Let's jump into it. Screen पे आपके सामने ये प्लॉट हाजिर है। आपने क्या करना है, जैसे मैंने पहले भी बताया था, आपने tableau public पे जाना है, गूगल पे जाके यहाँ पे आपने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे आपने tableau public पे जाना है और tableau public पे जाने के बाद आपने यहाँ पे अपनी आईडी बना लेनी है और साइन इन कर लेना है। मैंने ऑलरेडी साइन इन कर लिया हुआ। जब आप साइन इन कर लेंगे, यहाँ पे आपने फाइल पे जाना है, save Tableau, save to Tableau public पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ से अपनी पूरी की पूरी बुक को भी पब्लिश कर सकते हैं, whatever you want to do. और मैं यही काम करने वाला हूँ, बुक वन की बजाय मैं इसको लिखता हूँ टेस्ट बुक वन, ये करके मैं सेव कर देता हूँ। मैं जैसे इसको सेव करूँगा, ऑब्वियसली जब मैं कंट्रोल एस प्रेस करूँगा तो ये मुझे लॉगिन इन्फॉर्मेशन पूछेगा, जो मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर लिया हुआ है। अगर आपने नहीं किया हुआ तो प्लीज़ do it, आप लॉगिन कर लें पहले। जैसे आप उसको लॉगिन कर लेंगे then you will actually be able to save this. जैसे आप सेव करेंगे ऑटोमेटिकली आपके पास ओपन हो जाएगा, because this is public notebook now and everybody can, anybody can actually reach this notebook. और आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास पूरे का पूरा एक प्लॉट आ चुका है पब्लिक में, और हम इसे देख सकते हैं कि this is how it looks like. ये हमारे पास प्लॉट है। जैसे आपके पास ये प्लॉट पब्लिक, पब्लिकली अवेलेबल हो जाएगा, something like this, what you can do, आप थोड़ा सा जूम इन करें। जूम इन करने के बाद ये एक बटन आ रहा है डाउनलोड का, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं यहीं पे। जैसे मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ, you will see कि हमारे पास ये ऑनलाइन tableau public ओपन हो जाएगा वेबसाइट के ऊपर। और मैं वापस जाता हूँ यहाँ से। सेकंड हमारे पास है शेयर का बटन, जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि आप शेयर पे क्लिक करेंगे, then you can actually share this with your, with your peers, with your students, with your colleagues. तो ये क्या करेगा, बेसिकली आप वेबसाइट पे भी इसको एम्बेड कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं लोगों के साथ। फिर अगली चीज़ क्या है, आपने ये डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इमेज पे भी क्लिक कर सकते हैं, डेटा पे भी, क्रॉस टैब पे भी, पीडीएफ पे भी, पावर पॉइंट पे भी, tableau वर्कबुक पे भी और ऐप पे भी। मैं इमेज पे क्लिक करता हूँ। इमेज पे क्लिक करने के बाद ये मेरे पास पूरी की पूरी इमेज जो है वो डाउनलोड हो गई है पीएनजी के अंदर, और ये पीएनजी मेरे पास इस तरीके से यहाँ पे अवेलेबल है। Let me open this up, मैं इसको वीएस कोड में ओपन कर लेता हूँ पीएनजी को, which is not happening of course, of course, of course. ये हमारे पास इस तरीके से ये पीएनजी ओपन हो गई है। सो आपके सामने कोई भी इमेज जो है वो उसको आपने डाउनलोड करना है, जितनी वो आपको शो हो रही होगी उतनी वो डाउनलोड होगी। से फॉर एग्जांपल मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, यहाँ पे इसको मैंने जूम आउट किया और ये जितने बॉक्स के अंदर ये तस्वीर आ रही है वो पूरा बॉक्स मेरे पास सेव होगा। Now I will go here, download image, it will again do that. और यहाँ से not in the app store भाई, वो बंद हो जा। यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसको ओपन करते हैं हम। कौन सी ऐप थी? Photo viewer. अच्छा भाई मेरा फ़ोटो व्यूअर ही नहीं चल रहा, चलो पेंट में ओपन कर लेते हैं। And this is how your image looks like. ठीक है जी, तो आप इस तरीके से इसको सेव कर सकते हैं। आप लीजेंड भी इसके साथ लेके आ सकते हैं। You can do whatever you want to do. Tableau public के अंदर कुछ थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं क्योंकि ये प्राइसी है अगर आप खुद से परचेज़ करते हैं। पब्लिक आपको तकरीबन फ्री में ही अवेलेबल है, कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है और इसी वजह से आपके जितने भी डैशबोर्ड होंगे ये प्राइवेट नहीं रहेंगे। इसका मतलब यह है कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं tableau के ऊपर, लेकिन आप अपना पर्सनल डेटा या कुछ ऐसा डेटा आप शेयर नहीं करेंगे because it's going to be public. एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप tableau की प्राइसिंग में जाएँ ना, यहाँ पे अगर मैं tableau के ऊपर tableau public पे जाता हूँ और बल्कि मैं गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखता हूँ tableau प्राइसिंग, सो आप देखेंगे कि tableau जो है बेसिकली अच्छा खासा महंगा है। यहाँ पे चेक करें, पचहत्तर डॉलर, बतालीस डॉलर पर मंथ और फिफ्टीन डॉलर पर मंथ, और स्टूडेंट्स और टीचर के लिए अवेलेबल है। अब क्या लिमिटेशंस है अगर आप गौर करें, मेरे पास यहाँ पे वर्कशीट में एक्सपोर्ट का बटन ही नहीं एक्टिव हो रहा है and there is no option to save my plot within my desktop app, और ये इस वजह से मैं सेव नहीं कर पाया। ठीक है, मेरे पास रजिस्टर वर्जन है but just for the teaching purposes I am using this Tableau public. इसी वजह से मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप स्टूडेंट हैं या आप टीचर हैं then please find this Tableau for students या फॉर टीचर्स। तो स्टूडेंट्स के लिए भी ये फ्री है और टीचर्स के लिए भी फ्री है, you have to apply for that. अब आपने प्लॉट सेव कर लिया, इसको आप शेयर करें सोशल मीडिया के ऊपर, इसको थोड़ा सा रिफाइन कर लें ताकि लोग इसको सराहें, and then you can share your Tableau skills के मैंने ये tableau पे बनाया and people will love it. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। मेरा नाम है डॉक्टर अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और उम्मीद है कि अभी तक आप सीख रहे होंगे। See you in the next one. Like, share and subscribe कर दीजिएगा।